जय हिंद प्यारे मित्रों, आपके अपने YouTube channel RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सबके बीच लेके आया हूँ फिर से एक परमानेंट वैकेंसी का वीडियो। यह वैकेंसी जो हमारी निकाली गई SAIL authority of India limited की तरफ से जो वैकेंसी निकाली गई महाराष्ट्र के लिए जो इसमें वैकेंसी निकाली गई। इस वैकेंसी की पूरी डिटेल्स इस वीडियो में हम आप सभी को प्रोवाइड करने वाले हैं कि फॉर्म की वीडियो को क्वालिफिकेशन क्या क्या मांगा गया है, ITI और DIPLOMA छात्रों के लिए जो है बहुत ही बढ़िया सुनहरा अवसर है। आपको मैं बता देना चाहता हूँ, अगर हमारे Teligram group, Whatapp group या फेसबुक पेज से जो है ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से जा कर के जो हमारे Teligram group, Whatapp group और फेसबुक पेज को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए इसके चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर कि आपको जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या-क्या डिटेल्स दी गई, सारी डिटेल्स इस वीडियो में हम जो है आप सभी को जो है प्रोवाइड करने वाले हैं। तो आइए चलते हैं इसके जो है हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। तो हम जो है इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आ चुके हैं। यह देखिए, यह जो है वैकेंसी जो हमारी निकाली गई steel authority of India limited की तरफ से I I S C O steel plant के लिए जो है वैकेंसी निकाली गई। बर्नपुर यह दिया गया है सत seventy one three three two five district Paschim Bardhaman West Bengal के लिए जो है वैकेंसी निकाली गई है। यह जो एडवर्ट जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है यह उनतीस दिसंबर को जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया। Advertisement I I I S P slash R E C T T slash D R slash दो हज़ार तेईस slash zero one steel authority of India limited Maharashtra C P S E in major steel makers major steel maker of national with annual turnover की तरफ से जो है वैकेंसी निकाली गई। इसको जो steel steel plant situated at Burnpur West Bengal के लिए जो वैकेंसी निकाली गई। इस वैकेंसी के देखिए इसमें डिटेल्स हम देखते हैं। डिटेल्स आप पोस्ट जो हमारी कितने किस स्टेट में जो अटेंडेंट कैंप टेक्नीशियन, ये हमारी कितने ITI के लिए जो है पोस्ट निकाली गई। अटेंडेंट कैंप टेक्नीशियन के लिए जो है नंबर ऑफ वैकेंसी जो हमारी टोटल वैकेंसी इसमें जो है चालीस पोस्टों के लिए चालीस पोस्टें रखी, जो पे स्केल्स इसका प्रोवाइड की जाएगा, जिसमें इसमें जो हमारी जो पे स्केल सैलरी प्रोवाइड की जाएगी पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये एवं थ्री तीन परसेंट और जो है पैंतीस हज़ार सत्तर रुपये तक जो है प्रोवाइड की जाएगी। इसमें जो हमारे ट्रेड मांगा है, फिटर ट्रेड की बात करते हैं तो जो फिटर ट्रेड में हमारी जो नंबर ऑफ टोटल पोस्टें हैं, छः पोस्टों के लिए वैकेंसी निकाली गई। जनरल में तीन, एससी में एक, ओबीसी में एक और एससी में एक पोस्ट के लिए निकाली गई। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड की बात करते हैं तो इलेक्ट्रीशियन में जो है टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है हमारे बारह पोस्टों के लिए निकाली गई है। जनरल में तीन पोस्ट, एससी में तीन पोस्ट, एसटी में एक, ओबीसी में तीन और ईडब्ल्यूएस में दो पोस्टें निकाली गई। टर्नर की बात करते हैं, टर्नर में टोटल हमारी तीन पोस्ट के लिए निकाली गई है। यह जो है हमारी क्या कहते हैं, दो पोस्टें जनरल में, एक पोस्ट जो है एससी में निकाली गई है।
ईओटी क्रेन ऑपरेटर के लिए जो वैकेंसी निकाली गई, इसमें टोटल नौ पोस्टों के लिए निकाली गई, दो पोस्ट जनरल में, दो पोस्ट एससी में, एक पोस्ट एसटी में, दो पोस्ट ओबीसी में, एक पोस्ट जो है ईडब्ल्यू ई एस में हो। और जो वेल्डर ट्रेड की निकाली गई, वेल्डर ट्रेड के लिए टोटल पाँच पोस्टों के लिए वैकेंसी निकाली गई, जनरल में तीन पोस्ट है, एससी में एक पोस्ट, ओबीसी में एक पोस्ट के लिए निकाली गई है। और हैवी व्हीकल ड्राइवर के लिए जो टोटल पोस्ट निकाली गई, पाँच पोस्टों के लिए वैकेंसी निकाली गई, जनरल में दो पोस्ट, एससी में एक पोस्ट और ओबीसी में एक पोस्ट, ईडब्ल्यूएस में जो है एक पोस्ट के लिए जो है वैकेंसी निकाली गई है। और जो हमारी क्या कहते हैं इसमें देखिए ये पॉइंट बी में दिया गया है operator cum technician boiler operator के लिए जो हमारी टोटल वैकेंसी निकाली गई, इसमें नंबर ऑफ टोटल तीन पोस्ट है जो हमारी क्या कहते हैं डिप्लोमा के लिए जो पोस्ट निकाली गई, इसमें जो पे लेवल्स प्रोवाइड की जाएगी छब्बीस हज़ार छः सौ से अड़तीस हज़ार नौ सौ बीस परसेंट बीस नौ सौ बीस, और ये इसमें तीन परसेंट जो दिया गया है। Attendant cum technician boiler attendant के लिए जो निकाली गई, इसमें इसमें भी हमारी कितनी टोटल तीन पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई, जो पे स्केल्स प्रोवाइड किया जाएगी ये तो हमारी पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये से पैंतीस हज़ार सत्तर रुपये तक। ये हमारी क्या कहते हैं जो name of post and grade जो रखा गया है, operator cum technician boiler operator S three में तीन पोस्ट है, वो भी जनरल के लिए है। Attendant cum technician boiler operator S one के लिए इसमें भी टोटल तीन पोस्ट है, तीन पोस्ट है वो भी क्या कहते हैं जनरल कैटेगरी के लिए जो पोस्टें निकाली गई हैं। इसमें जो हमारे रिजर्वेशन रखा गया है, रिजर्वेशन की अगर इसमें हम बात करते हैं तो इसमें the reservation of post for S C S T non creamy layer E W S personnel with disability P W D ex serviceman category all be presidential directorate government of government guideline. जो इन सभी में क्या कहते हैं जो हमारे आरक्षण जो प्रोवाइड की जाए, जो रिजर्वेशन की कोटा की सीटें हैं, यह कहते हैं गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग जो गवर्नमेंट का गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग ही जो है प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें जो हमारी क्या कहते हैं देखिए, और जो सेकंड पार्ट में दिया गया है candidates belongs to reserved categories may to be also against to unreserved post provided the fulfill the eligible criteria for unreserved category. इसमें क्या कहते हैं जो हमारी कैटेगरी वाइज जो पोस्ट निकाली गई हैं रिजर्व और नॉन रिजर्व दोनों के लिए, जो S C the third point में दिया गया S C S T candidates will be required to produce caste certificate. S C S T वालों के लिए जो caste certificate in the prescribed form is issued by the competent authority of authority at the time of skill test and test test. इसमें जो एस सी एस टी के लिए निकाला गया है इसमें क्या कहते हैं स्किल टेस्ट होगा, उसके बाद जो है ट्रेड टेस्ट जो है प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें जो हमारी क्या कहते हैं इसमें जो हमारा एलिजिबल क्राइटेरिया की अगर बात करते हैं, जो हमारी क्वालिफिकेशन मांगी गई eligible criteria, number of post and grade और जो एज क्या कहते हैं नंबर ऑफ पोस्ट है, अपर एज लिमिट, हमारी एज लिमिट कितनी होनी चाहिए और essential minimum qualification and experience if application. यह जो फॉर्म फिलअप करने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए कि एक्सपीरियंस भी जो मांगे। और देखिए जो हमारी पोस्ट है operator cum technician, operator cum technician boiler operator के लिए टोटल पोस्ट है हमारी तीन पोस्ट है। इसमें जो एज लिमिट रखी मांगी गई है तीस ईयर तक एज लिमिट मांगी है। मैट्रिक कैलकुलेशन भी three years diploma in mechanical और इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रिकल और केमिकल और पावर प्लांट ऑफ प्रोडक्शन और इंस्ट्रू instrumentation engineering engineering discipline at government recognise authority. यहाँ पर क्या मांगा गया है कि आपके पास जो है टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए, थ्री ईयर का जो है डिप्लोमा होना चाहिए, मैकेनिकल से, इलेक्ट्रिकल से, केमिकल प्लांट से, पावर प्लांट ऑफ प्रोडक्शन से और इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग से जो है होना चाहिए, गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज या इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। सेकंड पॉइंट में दिया कि first class boiler attendant certificate of competition क्या होना चाहिए, बॉयलर बॉयलर अटेंडेंट सर्टिफिकेट भी जो है होना चाहिए। और हम बात करते हैं जो attendant cum technician boiler attendant S one, ये एस थ्री के लिए थी। एस वन की बात करते हैं तो इसमें तीन पोस्ट हैं। एज लिमिट जो रखी गई अट्ठाईस ईयर तक रखी गई। इसमें जो हमारे ITI के लिए मांगा गया matric calculation with full time ITI, full time tenth pass out candidate होना चाहिए, फुल टाइम ITI होनी चाहिए, या जो है हमारे क्या कहते हैं slash N A C national apprenticeship certificate for N C V T in trade for fitter, rigger, electrician, turner, ये सभी होना चाहिए। N A C national national apprenticeship certificate भी जो है होना चाहिए। Full time ITI trade जो मांगा गया फिटर, रिजर, इलेक्ट्रिकल, टर्नर और गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट से होना जो सेकंड में दिया गया है second class boiler attendant certificate और कंपटीशन कंपिटेंसी यह क्या होना चाहिए जो है क्या कहते हैं सेकंड नेम रखा गया बॉयलर कैम्प अटेंडेंट के जो है सर्टिफिकेट भी जो होना हो, हो चाहिए। अटेंडेंट कैम्प टेक्नीशियन ट्रेनिंग के लिए जो हमारी निकाली है इलेक्ट्रिकल एस वन, जो इलेक्ट्रिकल एस वन के लिए निकाली गई है, टोटल बारह पोस्टों के लिए निकाली गई। एज लिमिट जो हमारी रखी गई अट्ठाईस ईयर तक। मैट्रिक कैलकुलेशन ये क्या कहते हैं टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए, फुल टाइम ITI होनी चाहिए, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट होना चाहिए वो भी एनसीवीटी से, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड होना चाहिए, ओनली इलेक्ट्रीशियन ट्रेड। जो हमारी क्या कहते हैं फिटर फिटर के लिए निकाली गई है, attendant cum technician trainee fitter S one के लिए निकाली गई, इसमें टोटल छः पोस्ट हैं। एज जो एज लिमिट रखी गई अट्ठारह अट्ठाईस ईयर तक, इसमें भी tenth pass out candidate, full time ITI, national trade apprenticeship होनी चाहिए और जो क्या कहते हैं अप्रेंटिसशिप होनी चाहिए एनसीवीटी से हो, फॉर जो है ओनली जो है फिटर ट्रेड होना चाहिए। जो attendant cum technician technician trainee जो टर्नर के लिए निकाली गई, इसमें तीन पोस्ट हैं। एज लिमिट जो रखी गई अट्ठाईस ईयर तक, इसमें भी टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए, फुल टाइम आईटीआई होनी चाहिए, अप्रेंटिसशिप होना चाहिए और जो एनसीवीटी से और जो ट्रेड होनी चाहिए वो भी क्या होनी चाहिए, हमारी ओनली टर्नर ट्रेड जो है होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारी जो है क्या कहते हैं जो welder trade welder attendant cum technician welder trainee S one के लिए जो निकाली, इसमें टोटल पाँच पोस्ट हैं, अट्ठाईस ईयर तक एज लिमिट है। इसमें भी क्या कहते हैं टेंथ पास आउट कैंडिडेट मांगा गया, फुल टाइम आईटीआई होनी चाहिए और जो है अप्रेंटिसशिप होना चाहिए एनसीवीटी से और welder trade only welder trade ही जो है इस फॉर्म को जो है आप आवेदन कर सकते हैं। Attendant cum technician trainee S one E O T crane operator के लिए निकाली गई है, इसमें जो है टोटल नौ पोस्ट है, एज लिमिट जो है अट्ठाईस ईयर तक मांगा गया है। इसमें भी क्या कहते हैं टेंथ पास आउट कैंडिडेट होना चाहिए, फुल टाइम आईटीआई होनी चाहिए, एनसीवीटी से ITI ITI fitter research turner electrical trade for government guideline होना चाहिए, मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए in operator for EOT crane of 120 ton, मतलब 120 कुंटल का जो है और मोर कैपेसिटी, इससे अधिक कैपेसिटी का भी होना चाहिए। इसमें वन ईयर का जो है एक्सपीरियंस जो है मांगा गया है। Attendant cum technician trainee heavy vehicle driver के लिए जो निकाली गई, इसमें टोटल पाँच पोस्ट हैं। एज लिमिट जो रखा गया अट्ठारह ईयर तक एज लिमिट रखा गया, इसमें भी टेंथ पास आउट कैंडिडेट माना मांगा गया है। वैलिड जो हैवी मोटर व्हीकल का ड्राइवरी लाइसेंस होना चाहिए, minimum one year post qualification experience होना चाहिए, एक ईयर का जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए। In operator of हैपक dumper hydraulic mobile crane bulldozer crane mountain loader wheel loader hydraulic excavator hydraulic solve, ये सभी जो है होना चाहिए। इसके बाद हमारी जो है क्या कहते हैं कि फॉर्म को जो एज रिलैक्सेशन की बात करते हैं तो इसमें जो हमारी क्या कहती है एज रिलैक्सेशन की बात करते हैं तो इसमें जो रखा गया है minimum age relaxation five year post post reserve for S C S T candidate के लिए, थ्री ईयर जो है क्या कहते हैं ओबीसी कैंडिडेट के लिए रखा गया है और रखा गया है। In case personnel with disability minimum maximum age relaxation ten year जो रखा गया अनरिजर्व सीटों के लिए और फिफ्टीन ईयर रखा गया एस सी एस टी के लिए, थर्टीन ईयर रखा गया ओबीसी कैंडिडेट के लिए के लिए जो है रखा गया। एक्स सर्विस मैन की बात करते हैं तो इसमें हु है put not less than six month continuous service in arm force, जो एक्स सर्विस मैन होना चाहिए कंटिन्यूअस जो है सिक्स मंथ जो होना चाहिए आर्म फोर्स आर्मी में होना चाहिए, will be allowed age relaxation to the extent of minority service plus three years against Respective reserved unreserved post as per government guideline के लिए जो है रखा गया। जो थर्ड में रखा गया department candidate employee of SAIL, जो एम्प्लॉय ऑफ सेल की हैं will be given relaxation ten year over and above to comprising upper age limit considering to the their respective category subject minimum upper age limit 45 year. जो एक्स सर्विस मैन है सेल में उनके लिए जो है रखा गया। इसमें जो है क्या कहते हैं हमारी जो पोस्ट निकाली गई इसमें जो एस ग्रेड जो रखा गया है एम्प्लॉयमेंट्स एंड अदर बेनिफिट्स जो रखा गया है operator cum technician boiler operator के लिए जो रखा गया ग्रेड जो रखा गया एस थ्री से छब्बीस हज़ार छः सौ से तीन परसेंट अड़तीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये। Attendant cum technician boiler operator S one के लिए पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये से पैंतीस हज़ार सत्तर रुपये तक जो है इसमें जो है आप सभी को जो है प्रोवाइड किया जाएगा। अगर हम इसमें मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करते हैं तो जो हमारा सिलेक्शन किस प्रकार से होगा, for for the post of operator cum technician boiler operator S three, attendant cum technician boiler attendant S one and attendant cum technician trainee S one candidates will be required to appear for complete computer based CBT test. इसमें क्या होगा कि आपको जो है CBT based computer based however candidates be be required for skill test. क्या होगा कि आपको जो है कंप्यूटर बेस्ड जो है आपको एग्जाम होगा, उसके बाद अपीयर में ही क्या होगा कि skill test, trade test declared depending on the number of application reserve for the post. जो रिजर्व कोटा की हमारी जो सीटें हैं, पॉलिसी ऑफ द कंपनीज, जो कंपनी के अकॉर्डिंग जो हमारी पॉलिसी रखी गई, इसमें जो है पहले आपका जो है अटेंडेंट जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा अपीयर में, फिर स्किल टेस्ट होगा, फिर जो है ट्रेड टेस्ट होगा। Based on mark organised in CBT candidates will be short listed post wise. जो है उसके बाद आपका जो है शॉर्ट लिस्ट वाइज जो है पोस्ट जारी की जाएगी। शॉर्ट लिस्ट जो है पोस्ट जो ट्रेड वाइज जो है प्रोवाइड की जाएगी। Category wise for skill test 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 आपको जो है उसके बाद कैटेगरी वाइज जो है ट्रेड टेस्ट और स्किल टेस्ट के लिए बुलाया गया। In ratio one upon three E E one post three candidates will be called. इसमें क्या कहते हैं वन अनुपात थ्री के रेशियो में जो है क्या कहते हैं कैंडिडेट्स को जो है थ्री कैंडिडेट तीन पोस्टों के कैंडिडेट्स के तो पोस्ट थ्री कैंडिडेट्स के लिए जो है कॉल लेटर के माध्यम से बुलाया जाएगा। If the cut off marks so arrived at, यह क्या करते हैं कट ऑफ मार्क्स में होना चाहिए। Are organised by more than one candidates all of them will be called और skill test trade test the small we attempt to be eligible candidates through call letter, email, SMS या सेल वेबसाइट, किसी के माध्यम से जो है आपको जो है प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है।
और जो हमारा थर्ड पॉइंट में दिया गया final selection merit list, final final जो सिलेक्शन होगा वह मेरिट बेस्ड होगा। We drawn comparing the scores of computer based test and performance in skill या ट्रेड टेस्ट। क्या कहते हैं कि जो सिलेक्शन होगा या मेरिट बेस्ड होगा, मेरिट लिस्ट जारी होगी, उसमें जो है आपको जो स्किल टेस्ट और टेस्ट टेस्ट सीबीटी का जो है एग्जाम जो है प्रोवाइड किया जाएगा। उसमें जो है हमारी क्या कहते हैं फिजिकल फिजिकल में बात करते हैं तो जो फिजिकल स्टैंडर्ड हमारा रखा गया attendant cum technician trainee S one, attendant cum of boiler operator S three, attendant cum technician boiler operator S one के लिए जो मिनिमम हाइट रखी गई है, हाइट हमारी 155 रखी गई मेल कैंडिडेट के लिए, फीमेल कैंडिडेट के लिए 143 और जो हाइट रखी गई है वजन वेट वह 45 किलो किलो मेल मेल कैंडिडेट्स के लिए और जो है हमारी क्या कहती है 35 किलो जो है वुमेंस के लिए जो है रखी गई। इसमें अगर एप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं तो जो हमारा एप्लीकेशन फ़ीस रखा गया और इसमें रखा गया है जो हमारी जनरल कैटेगरी के लिए जो application for processing fees general OBC EWS candidate के लिए रखा गया, operator cum technician boiler operator में 500 रखा गया है और जो हमारे SC ST PWD ex serviceman department के लिए उनके लिए 150 रखा गया है। अटेंडेंट कैम टेक्नीशियन ट्रेनी के लिए जो रखा गया इसमें 300 फीस रखी गई है और जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए एससी एसटी के लिए जो है सौ रुपये रखा गया। Attendant cum technician boiler attendant के लिए रखा गया जनरल ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये और ईडब्ल्यूएस के और P W S C S T और P W D ex serviceman के लिए जो है सौ रुपये रखा गया। आपको फॉर्म को किस प्रकार से आवेदन करना होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से जाकर के आप जो है फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं या ये वेबसाइट जो है W W dot sail dot C O dot in पर जो है आप लॉगिन करके वहाँ से भी जाके आपके जो है फॉर्म को जो है आवेदन कर सकते हैं। अगर इसके लास्ट डेट की बात करता हूँ, जो हमारा फॉर्म कब से कब आवेदन होना स्टार्ट हो गया, यह जो है फॉर्म उनतीस दिसंबर से फॉर्म आवेदन होना स्टार्ट हो गया और इसकी लास्ट डेट जो रखी गई है 18 जनवरी 2024 तक इसकी लास्ट डेट रखी गई। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।